Terms of credit यानी क्रेडिट की शर्तें क्या-क्या हैं। क्रेडिट के शर्तों की अगर हम बात करें तो बहुत सारी शर्तें होती हैं जो क्रेडिट लेने के दौरान जो है वो देखी जाती हैं। उन शर्तों को जो है वो ही हम terms of credit कहते हैं। जैसे कि सामान्यतः अगर हम बात करें तो terms of credit का मतलब यह हुआ कि जब कभी भी कोई भी लोन एक्टिविटीज होती है तो उसमें कुछ बातें पहले से तय की जाती हैं और उन्हीं बातों को जो है वो हम लोग terms of credit कहते हैं। जैसे कि लोन अमाउंट क्या होगा, कितने ड्यूरेशंस के बाद जो है वो इसको पे किया जाएगा, मोड ऑफ पेमेंट क्या होगा, इसके साथ साथ जो है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, इन सभी चीज़ों को पहले से ही जो है वो डिस्कस किया जाता है और इन्हीं चीज़ों को जो है वो हम terms of credit कहते हैं। यहाँ पर जो है वो terms of credit में एक और चीज़ जो है शामिल होता है जिसे हम कोलैटरल्स के नाम से जानते हैं। Collateral कहने का मतलब यह होता है एसेट्स। दिया हुआ है साहब कि collateral is an assets of borrower owns, यानी जो कर्ज लेने वाला व्यक्ति होता है कोलेटरल्स उसकी खुद की संपत्ति होती है, चाहे वो लैंड के रूप में हो सकता है, बिल्डिंग्स के रूप में हो सकता है, व्हीकल्स के रूप में हो सकता है, livestock या deposits के रूप में, किसी भी रूप में कोलेटरल्स हो सकता है। यानी जो कर्ज लेने वाला व्यक्ति है उसके पास जो भी एसेट्स है वही कोलेटरल्स कहलाएगा। जैसे कि अगर लैंड की बात करें तो लैंड के जो कागजात होंगे वो, या बिल्डिंग्स जो होगी, हाउसेस जो होंगे, उसके जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो क्रेडिट लेने के समय सबमिट करना पड़ता है या जमा करना पड़ता है, तब जाकर क्रेडिट मिलता है। तो यह जो है आपको पता चलता है कि यह किस तरह से जो है वो terms of credit जो है वो वर्क करते हैं। जैसे कि terms of credit के लिए समझने के लिए बेहतर यहाँ पर एक एग्जाम्पल्स दिया गया है, जिसमें मेघा के बारे में बताया गया है कि मेघा जो है वो एक घर खरीदती है लोन पर, जिसके लिए उसे पाँच लाख रुपये जो है वो ज़रूरत पड़ते हैं बैंक से। उसे जो है वो ट्वेल्व परसेंट जो है वो interest rate देना पड़ता है। पेमेंट के लिए जो है वो टेन इयर्स का जो है वो ड्यूरेशंस दिया जाता है कि बैंक उसे दस साल देगा, दस साल में उसे वापस कर देना है। इसके साथ साथ जो पेमेंट का मोड होगा वो क्या मोड होगा, यानी आप पैसा एक बार में पे कीजिएगा या थोड़ा-थोड़ा यानी इंस्टॉलमेंट पे पे कीजिएगा।
कोलेट्रल्स के तौर पे यानी कुछ तो बैंक में आपको जमा करना होगा तभी बैंक आपको लोन देगा, अदरवाइज नहीं। तो कोलेट्रल्स के तौर पे बैंक के सामने जो है वो मेघा जो न्यू हाउस खरीदती है उसी के डॉक्यूमेंट्स यानी कागज़ रखती है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको terms of credit के अंतर्गत आती हैं। Terms of credit के अंतर्गत जो है वो सबसे पहले तो लोन अमाउंट यानी कितना जो है वो लोन देना है नहीं देना है, इस पे डिस्कशन होगा। ड्यूरेशन ऑफ लोन यानी कब तक लोन को जो है वो पे किया जाएगा। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट में हो सकता है जो लोन देने वाला, लोन लेने वाला व्यक्ति हो उसको अपना जो है वो आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ, इस तरह के कई तरह के डॉक्यूमेंट्स जो है वो सबमिट करने पड़ते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले ही तय हो जाता है। मोड ऑफ पेमेंट यानी इंस्टॉलमेंट होगा और सिंगल टाइम जो है वो पेमेंट होगा। और इसके साथ साथ जो है वो कोलेट्रल्स जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, सामान्यतः इन बिना इनके जो है वो बैंक जनरली लोन्स प्रोवाइड नहीं कराते हैं। तो ये सभी चीज़ें जो है वो terms of credits के अंतर्गत आती हैं। इन्हें हम जो है वो terms of credit को हमें साइन करने के बाद या उन्हें मानने के बाद ही जो है वो लोन अप्रूवल होता है और उसी के अकॉर्डिंग हमें फंक्शंस करने होते हैं लोन एक्टिविटीज़ में।